हेलो चैंपियंस, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग मिल रहे हैं Mind Map सीरीज में dual nature of particle and wave, radiation भी बोलते हैं। बेटा देखो क्या ना, बहुत छोटा चैप्टर है, झम से एक सवाल आता है, चार नंबर देके जाता है, बीस सेकंड में सवाल सॉल्व हो जाता है। तो बहुत जल्दी से बहुत सरासट इसको हम कर लेते हैं। आइए देखो, यहां पे पहले बात करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की, और उससे पहले हम बात करेंगे पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट की। मतलब लाइट भी पार्टिकल पार्टिकल के फॉर्म में आता है, ऐसा समझा गया। बताया किसने ये बात? बताया हमारे भाई साहब पूजनीय आइंस्टीन भाई साहब ने। ठीक है, तो आइंस्टीन जी ने क्या बताया कि लाइट जो होता है वो पैकेट्स में आता है। ये बताया किसने? आइंस्टीन भाई साहब ने बताया। ठीक है, पैकेट्स में आता है, उन पैकेट्स का नाम होता है फोटोन। ठीक है, छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं, उनका नाम होता है फोटोन। फोटोन चलते हैं झमाझम लाइट की स्पीड से, three into ten power eight, मतलब लाइट की स्पीड से बोल सकते हो, चलते हैं वैक्यूम में। जैसा मीडियम होगा वैसी स्पीड बदल जाएगी। इन फोटॉन्स, ये फोटॉन्स अगर तुम्हारे ऊपर गिरेंगे ना तो तुमको देखे जाएंगे मोमेंटम, मतलब तुमसे अगर निकल के जाएंगे तो तुमसे लेके जाएंगे मोमेंटम, मतलब इनके पास होता है मोमेंटम। इन फोटॉन्स के पास होता है मोमेंटम, और इनका मोमेंटम लिखा जाता है एच बाई लैम्डा। लैम्डा होती है वेव लेंथ, किसकी? जो radiation होती है उसकी। एच क्या होता है? Planck's constant. तो भाई साहब आगे बढ़े, आगे बढ़े तो इन्होंने जो दिया था, बोला था एनर्जी कितना होता है? एनर्जी होता है H times of frequency, frequency of radiation, या फिर एच सी बाई लैम्डा, ये ठीक है। मोमेंटम देखो यहां लिखा हुआ है, ई बाई सी भी बोलते हैं हम मोमेंटम को। फोटोन का रेस्ट मास नहीं होता है, जब फोटोन चलता नहीं है तो होता ही नहीं है। अब लाइट जब होगी तो चलेगी, है कि नहीं तो नहीं होगी। तो फोटोन का रेस्ट मास शून्य होता है, मतलब फोटोन का कोई रेस्ट मास नहीं लिखते हैं। रेस्ट मास क्या लिखते हैं? जीरो। लेकिन हां, अगर फोटोन है तो उसके पास मोमेंटम है, उसके पास एनर्जी है, तो एक मास जैसा टर्म हम डिफाइन कर सकते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, यह सवाल NEET में आया है। एक फोटोन है जिसका मोमेंटम पी है, उसका मास क्या हो जाएगा? पी बाई सी। उसकी एनर्जी अगर ई है तो उसका मास क्या हो जाएगा? इक्वल टू एमसी स्क्वायर के हिसाब से निकाल लेंगे। ठीक है, जब फोटोन किसी से कोलाइड करता है तो जैसे इलेक्ट्रॉन टकराते हैं, जैसे दो पार्टिकल टकराते हैं, वैसा ही माना जाता है। अब जैसे मान लो बोला जाए एक ये आदमी था, एम मास का आदमी बैठा है, इस पे आया एक फोटोन झम से, इसने इस फोटोन को एब्जॉर्ब कर लिया। ये फोटोन लेके आ रहा था एच बाई लैम्डा मोमेंटम, इसने फोटोन को एब्जॉर्ब किया ना तो ये भागेगा बिल्कुल ओम फो करके भाग जाएगा। तो इस फोटोन की होगी, इस मास की भी हो जाएगी एक वेलोसिटी, उस मास की वेलोसिटी जानते हो क्या आएगी? P is equal to H by lambda is equal to M V आ जाएगा। मतलब ड्यूरिंग कोलिजन मोमेंटम कंजर्व रहता है।
ड्यूरिंग कोलिजन मोमेंटम कंजर्व रहता है, और जैसे ही कोई पार्टिकल टकराता है वैसे ये भी टकराता है। तो देखो टोटल एनर्जी बोल रहे हैं यहां पर, मतलब मैकेनिकल एनर्जी नहीं बोल रहे हैं, टोटल एनर्जी। टोटल एनर्जी में क्या बोलते हैं? Rest mass energy, rest mass energy and बाकी एंड मैकेनिकल एनर्जी, मतलब सारी एनर्जी की बात कर रहे हैं, हर प्रकार की एनर्जी की बात कर रहे हैं। और मोमेंटम कंजर्व रहता है ड्यूरिंग कोलिजन या फिर बिफोर एंड आफ्टर कोलिजन, हम ऐसा बोल सकते हैं। मतलब बहुत सारा क्वेश्चन आता है, बोला जाता है कि वेलोसिटी बताओ, एनर्जी बताओ कोलिजन के बाद, ऐसे बता सकते हो। जैसे ये फोटोन आ रहा था, इसे टकराया, कितनी वेलोसिटी जाएगा, कितनी वेलोसिटी जाएगा। क्या काइनेटिक एनर्जी होगी इसकी? इसकी अगर काइनेटिक एनर्जी निकालने की बात आती ना बेटा, तो ऐसे निकाल लेते आप P square by two M करके, तो एच बाई लैम्डा का square divide by two M करके निकाल लेते आप बहुत आसानी से। और ये सवाल आया है, ये सवाल आया है, ये आएगा, आएगा, ये आएगा। तो सिंपल सी बात थी, देखो मैंने बता दी, इसको याद रखना बेटा, डायरी में नोट कर लेना। इंटेंसिटी क्या होती है किसकी? जो लाइट बीम पड़ती है उसकी इंटेंसिटी क्या होता है? इंटेंसिटी का मतलब होता है एनर्जी, बोलो energy per unit area, per unit area, per unit time. तो energy per unit area per unit time को बोलते हैं इंटेंसिटी। मतलब मतलब होता है power per unit area, power per unit area. N क्या है? Number of particles per unit time per unit area. तो इंटेंसिटी हो जाएगी एन एच एफ। एन क्या है? Number of particle crossing section per unit time per unit area. किसी सेक्शन को पार्टिकल, किसी एक यूनिट एरिया सेक्शन को पार्टिकल पर सेकंड कितने क्रॉस करते हैं, उसको एनर्जी से मल्टीप्लाई कर दो, इंटेंसिटी बन जाएगा। मतलब गिवन, जैसे मान लो ये रेड कलर की लाइट ये पेन छोड़ता है, जादुई पेन है, रेड कलर की लाइट छोड़ता है, इसकी फ्रीक्वेंसी फिक्स हो गई, तो इसकी इंटेंसिटी कैसे बदलेगी? इसमें number of particles, number of photons ज्यादा होंगे तो ज्यादा इंटेंसिटी, कम निकलेंगे तो कम इंटेंसिटी। ये कहने का मेरा मतलब है, मतलब इंटेंसिटी गिवन फ्रीक्वेंसी की लाइट की इंटेंसिटी नंबर ऑफ पार्टिकल से बदलेगी। गिवन फ्रीक्वेंसी की लाइट की इंटेंसिटी नंबर ऑफ पार्टिकल से बदलेगी, ये बात ध्यान रखना, आगे भी यूज करेंगे इसका बेटा हम, ठीक है। आओ अब, अब बात करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हर्ट्ज ने खोजा था, लेनार्ड ने पढ़ा था, आइंस्टीन ने समझाया था, मिल गया उनको ऑस्कर है, नोबेल मिला था, ऑस्कर नहीं मिलता नालायक। तो हर्ट्ज ने खोजा था, लेनार्ड ने पढ़ा था और आइंस्टीन ने एक्सप्लेन किया था। आइंस्टीन को एक्सप्लेनेशन करने के लिए मिला था क्या? नोबेल, ठीक है। खोजने वाले कुछ नहीं मिला, पढ़ने वाले कुछ नहीं मिला, समझाने वाले को सब कुछ मिला। समझ रहा है ना भाई, ठीक है। अब वर्क फंक्शन क्या होता है? वर्क फंक्शन जैसे इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालना है तो इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए मिनिमम एनर्जी चाहिए, तो मिनिमम एनर्जी किसी सरफेस से इलेक्ट्रॉन को पुल आउट करने के लिए, ठीक है, उसको बोलेंगे वर्क फंक्शन। तो मिनिमम एनर्जी चाहिए, उसको बोलेंगे वर्क फंक्शन। ऐसे लिख सकते हैं इसको, हम ऐसे लिख सकते हैं, ये ऐसे, ये वी नॉट या फ्रीक्वेंसी जो बोलते हैं एफ नॉट ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, लैम्डा नॉट थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है, मतलब मिनिमम फ्रीक्वेंसी। अगर आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट चाहिए, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट चाहिए तो आपकी जो लाइट पड़ेगी उसकी वेवलेंथ, उसकी फ्रीक्वेंसी इससे ज्यादा या इसके बराबर होनी चाहिए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तभी होगा, नहीं तो नहीं होगा, इसीलिए इसको कट ऑफ फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। अगर इससे कम हुई, अगर इसकी वैल्यू इससे कम हुई, इससे कम हुई तो no photo electric effect, no photo electric. Light चाहे जितनी देर तक डालो, चाहे जितने दिन तक डालो, चाहे जो कुछ करो, no photo electric effect. Photo electric effect होगा तब जब लाइट ये पड़ेगी, तब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। लाइट ऐसी पड़ेगी तब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा, और उससे कम पड़ेगी तो नहीं होगा। वेवलेंथ के लिए बात करी जाए भाई साहब, वेवलेंथ के लिए तो यहां पे थ्रेशोल्ड वेवलेंथ जो जाएगी लैम्डा नॉट। लाइट अगर, अगर पड़ रही है तो अगर लैम्डा बड़ा हो गया लैम्डा नॉट से तो no photo electric effect. Cut off से कम no photo electric effect. Cut off wavelength से कम वेवलेंथ की लाइट अगर पड़ेगी तब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा। अब होगा, अब होगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, अब होगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, अब होगा photo electric effect. Cut off wavelength से कम वेवलेंथ या उसके बराबर की पड़ेगी तब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा, उससे ज्यादा की पड़ेगी तो नहीं होगा। फ्रीक्वेंसी में उल्टा कर दो, ज्यादा की फ्रीक्वेंसी होगा तब होगा, या बराबर होगा तो होगा, उससे कम होगा तो नहीं होगा। स्टॉपिंग पोटेंशियल, स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या है? जो भी इलेक्ट्रॉन निकल, मान लो इस पर लाइट पड़ी और जो भी भयानक वाला इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए जितना आपको पोटेंशियल लगाना पड़े उसको बोलेंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो भाई साहब ये है हमारे पास मैक्सिमम एनर्जी का इलेक्ट्रॉन और ये ऐसे रोक रहा है, ये आ जाएगा stopping potential, maximum kinetic energy. और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी जाएगी? एच एफ पड़ रहा है और एच एफ नॉट जो है रोक रहा है, तो ये हो जाएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल, ये हो जाएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। काइनेटिक एनर्जी अलग अलग होगी, लेकिन सबसे बड़े वाले को रोकने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए उसको हम बोलेंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल। ठीक है, चलो laws of photo electric emission, laws क्या है, क्या क्या नियम है इनके, क्या क्या कानून है इनके। Emission of photoelectrons takes place when frequency of incident radiation is above the threshold. इसके बराबर या फिर इसके वैसे रखो तब होगा, हम्म, तब होगा, नहीं तो नहीं होगा। अभी हम लोग फ्रीक्वेंसी को ऐसे डिनोट कर रहे हैं तो ऐसे, तभी radiation होगा, नहीं तो नहीं होगा। वेवलेंथ की बात करें तो ऐसा, ठीक है। लाइट जैसे पड़ती है वैसे ही एमिशन होता है, कोई टाइम डिले नहीं होता है। कुछ होता है बहुत कम होता है, पता भी नहीं चलता, ठीक है। लाइट पड़ने के तुरंत बाद ही एमिशन होता है, इतना बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Laws of photoelectric emission, maximum kinetic energy जो होती है, के ई मैक्स जो आती है वो आती है H nu minus H nu naught, ये आती है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। मतलब काइनेटिक एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन की निकल के आती है वो आती है मैक्सिमम से जीरो के बीच में कुछ भी, मैक्सिमम से जीरो के बीच में कुछ भी काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, मैक्सिमम से जीरो के बीच में कुछ भी काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है। मैक्सिमम से जीरो के बीच में काइनेटिक एनर्जी कुछ भी होती है। पूछा जाता है कि कभी किसी सरफेस पे लाइट पड़ी तो निकलने वाले इलेक्ट्रॉनिक काइनेटिक एनर्जी यहां से यहां तक के बीच में कुछ भी, मैक्सिमम इतनी, ठीक। चलो फोटो करंट, अब आप देखो ये जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है, इंटेंसिटी डिपेंड नहीं करती। अब फोटो करंट मतलब कितने इलेक्ट्रॉन निकले, तो जितने फोटोन पड़ते हैं उसी के प्रोपोर्शनल इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, जितने फोटोन पड़ते हैं उसी के प्रोपोर्शनल इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। अगर आप प्रोटॉन की संख्या डबल कर दोगे तो करंट डबल हो जाएगी, फोटोन की संख्या हाफ कर दोगे तो करंट हाफ हो जाएगी। तो नंबर ऑफ जो बोल सकते हो वो फोटो करंट होती है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करती है, क्योंकि एक फोटोन एक ही इलेक्ट्रॉन को निकालेगा, निकालेगा तो दो को नहीं निकालेगा। जैसे क्या होता है, फोटोन जानते हो कैसे एनर्जी देता है, जैसे गुब्बारा फटता है, फट गया एक शॉट में एनर्जी दे दी, गुब्बारा फटता तो ऐसे नहीं थोड़ी एनर्जी इनको दी थोड़ी एनर्जी नहीं, एक बार फटा एनर्जी दिया, पटक खत्म। जब गुब्बारा फटता वैसे एनर्जी देता है, एक बार में एनर्जी देता है खत्म। तो, तो photo current is independent of frequency, frequency से इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से ये नहीं, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से क्या हो जाएगा, फोटोन की ताकत बढ़ जाएगी। मतलब कोई बहुत तगड़ा फोटोन होगा तो थोड़ा इनको निकाला थोड़ा इनको निकाला, ऐसा नहीं होता। फोटोन अगर एक बहुत तगड़ा फोटोन होगा तो एक के बाद टकरा के जितना एनर्जी देना होगा एक को दे देगा, उससे वो निकलेगा और निकलेगा तो वो एनर्जी कहां जाएगी, हो सकता है उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ाने में चली जाए, वो फर्दर किसी और को ये निकला थोड़ा इसको दे दिया थोड़ा बगल, ऐसा नहीं होता, वन शॉट में एनर्जी देता है। इसीलिए फोटो करंट फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट होता है। डिपेंड किस पे करता है, ज्यादा फोटोन भेजोगे तो ज्यादा करंट निकलेगा, ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो ज्यादा करंट निकलेगा। तो ये केवल और केवल इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, केवल और केवल इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है। ये एक और नियम हो गया भाई साहब, ठीक है। अब kinetic energy of photo electron, ये जो भी बताया मैंने, जीरो से काइनेटिक एनर्जी के मैक्स के बीच में वेरी करती है, तो बता चुके हैं। If frequency of incident photon If frequency of incidence photon is जो दिया है H F naught is work function, then ये अभी आपको बताया है, ठीक है, बता ही चुके। एफिशिएंसी क्या मतलब जितने फोटोन गिरते हैं उसमें से कितने इलेक्ट्रॉन निकालते हैं उसकी एफिशिएंसी एक परसेंट होती है, मतलब बहुत कम होता है ना कि तुमने एक लाख फोटोन भेजे तो एक लाख इलेक्ट्रॉन निकल गया, ऐसा नहीं होता है ना, ऐसा नहीं होता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये ग्राफ है भाई साहब, ध्यान से सुनो। अभी आपने पढ़ा था E V naught is equal to H nu minus H nu naught, या फिर आप बोल सकते हो E V naught is equal to H C by lambda minus H C by lambda naught, ऐसा। तो ये देखो आप यहां पे देखो ग्राफ क्या आता है, स्ट्रेट लाइन आता है। V naught is equal to क्या हो जाएगा, H by E nu minus H by E nu naught. ये तो स्लोप जो आएगा वो एच बाई ई के बराबर आ रहा है, Y equal to X plus C के बराबर आ रहा है ना ग्राफ। अगर चाहो तो इस ग्राफ को ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो, किसके वन बाई लैम्डा और वी नॉट के फॉर्म में, तो भी स्ट्रेट लाइन आएगा। उस केस में भी स्लोप जो आएगा वो स्लोप जो आएगा वो क्या आएगा, एच सी बाई ई आएगा, स्लोप एच सी बाई ई हो जाएगा। ये NEET क्या जेई में पूछा गया सवाल है भाई साहब, क्या क्या कि अगर ये लिखा हुआ है तो इसका स्लोप क्या आएगा, ठीक है, ये तो अगर वी नॉट और फ्रीक्वेंसी में ग्राफ है तो स्लोप एच बाई ई होगा। अगर ये ग्राफ वी नॉट और वन बाई लैम्डा में तब भी स्ट्रेट लाइन आएगा और स्लोप उस केस में क्या आएगा, ये आएगा, ठीक है, और ये आएगा, ऐसा ग्राफ बनेगा, ठीक है, ऐसा ग्राफ बनेगा, ठीक है, ऐसा ग्राफ बनेगा, इस तरह का आता है, इस तरह का आता है। तो ये आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है, ऐसा ग्राफ होता है। तो अगर वन बाई लैम्डा में होगा तो स्लोप एच सी बाई ई होगा। ये वाली चीज जो आती है वर्क फंक्शन होगी, ये वाली जो चीज होती है ये वर्क फंक्शन होगी, ठीक है। अब आप देखो हमने इंटेंसिटी बदली, फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखी और इंटेंसिटी बदल दी, तो इंटेंसिटी बदलने से सैचुरेशन वाली करंट बदल गई, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं आया। स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं आता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं आता है। चेंज आता है तो किसमें आता है, सैचुरेशन करंट में आता है। अब आप देखो यहां मैंने फ्रीक्वेंसी बदल दी, फ्रीक्वेंसी बदल दी और इंटेंसिटी सेम रखी, तो सैचुरेशन करंट सेम हो गई और स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ गया। ज्यादा फ्रीक्वेंसी पे ज्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा, ठीक है। अब इंटेंसिटी बदलने से देखोगे फोटो करंट बढ़ रही थी, जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ा रहे थे वैसे वैसे फोटो करंट बढ़ रही थी। मैं दोबारा बता देता हूं आपको ग्राफ, क्योंकि इंपॉर्टेंट है बेटा ये। देखो वी नॉट और एफ में ग्राफ बनाया ऐसा आया, वी नॉट और वन बाई लैम्डा में ग्राफ बनाएंगे तो ऐसा आएगा, स्लोप बदल जाएगा, यहां एस सी बाई लैम्डा होगा, यहां पे एच बाई ई होगा, बस इतना फर्क होगा, बाकी कोई फर्क नहीं होगा। अब आपने कहा फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखी तो स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम रहेगा, ठीक है, अब अगर फ्रीक्वेंसी बदलोगे तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बदलेगा और करंट सेम रहेगा। और आप देख रहे हो यहाँ पे इंटेंसिटी बदलने से करंट बदल रही थी। ये ग्राफ बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से सवाल बहुत पूछे जाते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट केस, कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिसपे NEET में कई बार सवाल आया है। क्या आया है? कई बार सवाल आया है। क्या? जब frequency of incident radiation double करते हो तो स्टॉपिंग पोटेंशियल या फिर बोलो kinetic energy more than double होती है। रीजन क्या है देखो जरा ध्यान से, आप अगर देखो ध्यान से भैया तो ये ऐसा होता है और ये आती है काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। अगर आप इसको भी डबल करो, इसको भी डबल करो तो ये डबल हो जाएगा, लेकिन अगर आप इसको डबल करते हो, इसको डबल नहीं कर पाते हो तो ये मोर देन डबल आता है। नहीं समझे? अगर जैसे मान लो ये छह यूनिट है, ये एक है तो ये पाँच आता है। अगर इसको डबल करोगे तो क्या जाएगा, बारह हो जाएगा, ये एक ही रहेगा, ये क्या जाएगा आपका दस आ जाएगा, ये कितना आएगा ग्यारह आ जाएगा। देखो ये मोर देन डबल है कि नहीं, मोर देन डबल आता है। अगर आप इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी डबल कर दें, जैसे पहले मान लो कुछ रहा तो जहाँ छह आ रहा था ये एक था, आपने डबल किया इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी तो ये बारह हो गया, ये अभी इसमें तो चेंज आएगा नहीं। हाँ, इसको भी डबल कर देते तो यहाँ पे क्या जाता, देखो इसको बारह किया, इसको दो कर देते तो दस ही आता, लेकिन इसको डबल नहीं कर पाए ना आप, इसलिए मोर देन डबल आता है। तो जब आप इंसिडेंट radiation को डबल करते हैं तो फ्रीक्वेंसी डबल करते हैं तो stopping potential more than double हो जाता है, मोर देन डबल हो जाता है। अब इसी में एक छोटी सी बात और देखो जरा ध्यान से, अगर मैं बोलूं यहाँ पे एक सोर्स है, यहाँ पे एक सोर्स है वो भी पॉइंट, यहाँ पे एक सोर्स है वो भी पॉइंट। अगर यहाँ पे एक टारगेट रखा है यहाँ पर, यहाँ से आर डिस्टेंस दूर पर, और एक टारगेट रखा है यहाँ पे टू आर डिस्टेंस दूर पर, ध्यान से सुनना बेटा, मतलब एक मटेरियल आर पे रखा है, एक मटेरियल टू आर पे रखा है। तुम्हें पता है यहाँ पे इंटेंसिटी क्या होगी, फोर आई होगी, और यहाँ पे इंटेंसिटी आई होगी। मतलब यहाँ पे करंट जो होगी, यहाँ पे जो करंट होगी वो फोर आई करंट होगी, यहाँ पे जो करंट होगी वो आई होगी। लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल, यहाँ पे स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट होगा, यहाँ पे भी स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट होगा। पूछो क्यों? क्योंकि पॉइंट सोर्स के लिए इंटेंसिटी डिस्टेंस साथ इनवर्स स्क्वायर में बदलती है। तो यहाँ इंटेंसिटी अगर आई होगी तो यहाँ फोर आई होगी, उस हिसाब से यहाँ करंट फोर आई हो जाएगी। लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल तो सोर्स की प्रॉपर्टी है, फ्रीक्वेंसी बदलने पे ही बदलती है। तो क्वेश्चन में आता है एक पॉइंट सोर्स रखा है, इससे इतनी दूरी पे इंटेंसिटी आई है, तो यहाँ पे आई बाई फोर हो जाएगी डिस्टेंस डबल करने पे। अब आई बाई फोर हो जाएगी तो करंट भी वन फोर्थ हो जाएगी और स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि इसकी प्रॉपर्टी मैंने सोर्स की तो प्रॉपर्टी बदली नहीं, इसलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई बदलाव नहीं आएगा। ये सवाल बहुत आता है बेटा, ठीक है, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, ये कब तक एमिशन होता है? कब तक एमिशन होता है? एक लिमिट तक एमिशन होता है, उसके बाद एमिशन होना बंद हो जाता है। कैसे? अब यार देखो, किसी से कोई एक स्फीयर दे रखा है, कोई एक स्फीयर दे रखा है जिसका रेडियस आर है, यहां से लगातार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, लगातार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, लगातार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, लगातार इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तो ये पॉजिटिव चार्ज होता जाएगा। एक समय आएगा जब ये फर्दर इलेक्ट्रॉन नहीं निकल पाएगा, ये जाना चाहेगा लेकिन इसको कोई जाने नहीं देगा। तो जैसे ये इलेक्ट्रॉन जाना चाहेगा तो इसको ये रोक लेंगे, तो मतलब ये इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इसका कितनी एनर्जी हो जाएगी, मान लो एन इलेक्ट्रॉन निकल गए तो एन पॉजिटिव चार्ज आ चुके थे, ये इलेक्ट्रॉन जाना चाह रहा था four pi epsilon naught R, मतलब इतना एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन के पास चाहिए, इतना पोटेंशियल एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन के पास होगा। अगर जाना चाहता है तो इतनी काइनेटिक एनर्जी इसके पास होगी तभी ये जा पाएगा, नहीं तो जा नहीं पाएगा। समझ रहे हो क्या करें? किसी सरफेस पे कोई मेटेलिक सरफेस है, वहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, एक लिमिट बाद वो इलेक्ट्रॉन निकलना बंद कर देगा। क्यों? क्योंकि बहुत देर तक निकलेगा, बहुत देर तक निकलेगा, तो यहां पे एन ई चार्ज मान लो आ गए थे, अब ये फर्दर इलेक्ट्रॉन निकलना चाहेगा तो इसको जाने नहीं देगा। क्यों नहीं जाने देगा? क्योंकि इसके पास जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को बैलेंस कर देगा, इसलिए नहीं जा पाएगा। अब सिचुएशन अगर तुम्हें हम समझा दें तो देखो क्या है, एक मेटल स्फीयर है जिसका थ्रेशोल्ड वेवलेंथ लैम्डा नॉट है, रेडिएट कर रहा है लैम्डा वेवलेंथ की लाइट से, और कुछ देर बाद वो रेडिएट मतलब उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलना बंद हो जाता है। रीजन क्या है? क्योंकि वो रीजन है, मतलब इसकी पोटेंशियल एनर्जी को वो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ओवरकम नहीं कर पाता है, तभी तो एन की वैल्यू देखो इतनी आती है, ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो गया, बाकी वो एक्सप्रेशन जो मैंने आपको दिखाया है उसी से एन निकाल लिया। मतलब इतने पार्टिकल निकलने के बाद फर्दर निकलना बंद हो जाएगा। कौन? चार्ज पार्टिकल। कौन? चार्ज पार्टिकल। ठीक है, तो ये सारी बातें थी किसी लाइट में जो पार्टिकल नेचर होता है उसकी, लाइट में पार्टिकल नेचर होता है उसकी। अब बात करते हैं पार्टिकल में वेव नेचर कैसे होता है। तो बताया गया किसी के पास अगर मोमेंटम होगा तो उससे एसोसिएटेड वेवलेंथ पक्का होगी, किसी के पास अगर मोमेंटम होगा तो उससे एसोसिएटेड वेवलेंथ पक्का होगी। मतलब अगर आप मोमेंटम कैरी करते हैं तो आपके पास वेवलेंथ जरूर होगी। तो P इज इक्वल टू होता है h बाई लैम्डा, ये जरूर होगा। तो लैम्डा इज इक्वल टू हो जाएगा h बाई पी या h बाई एम वी। अगर कोई एक्सेलरेट किया जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी इस फॉर्म में भी लिखी जा सकती है, इस फॉर्म में लिखी जा सकती है। ओके, ठीक है, तो lambda equal to H by M B, H by P, H by two M E K लिखा जा सकता है। ठीक है, पी क्या है? मोमेंटम है किसी चार्ज पार्टिकल का। पी क्या है? Momentum of the charge particle, of the charge या मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल है। पी क्या है? मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल है। पी क्या है? मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल है। ई के क्या है? एनर्जी ऑफ पार्टिकल है। इलेक्ट्रॉन लिखना गलत है। अब इसी बात को अगर मैं इलेक्ट्रॉन के लिए बोलूंगा तो काइनेटिक एनर्जी ईवी लिखी जाएगी, अगर उसको वी वोल्टेज से हम एक्सेलरेट करेंगे तो।
तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी या ईवी रखोगे तो ये आएगा बारह दशमलव दो सात, बारह सत्ताईस रूट वी, और ये एंगस्ट्रॉम में आएगा। ये बात बिल्कुल रट लो, इस सीधा फॉर्मूला पे लगाओ, आंसर निकालो, या रूट ओवर 150 करके भी लिख सकते हैं इसको, लेकिन याद रखना यूनिट किसमें होनी चाहिए, एंगस्ट्रॉम में होनी चाहिए। तो कोई इलेक्ट्रॉन अगर वी वोल्ट से एक्सेलरेट किया जाएगा तो उससे एसोसिएटेड एक वेवलेंथ होगी। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में इसी को यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि इसकी वेवलेंथ बहुत कम आती है, जितना कम वेवलेंथ उतना ज्यादा भयानक रेजोल्यूशन होता है। इसीलिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में हम इलेक्ट्रॉन ये, ये वाली वेव यूज करते हैं, डिब्रॉय वेव यूज करते हैं, matter वेव यूज करते हैं। ये ईएम वेव से डिफरेंट होता है। ये आप बोलोगे कि ये, अ, ट्रांसवर्स या लॉन्गिट्यूडनल होता है तो ये सब लफड़ा इसके अंदर नहीं होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में हम ये वाली वेवलेंथ यूज करते हैं, इसकी वेवलेंथ वैल्यू बहुत कम आती है, इसके लिए इसका रेजोल्यूशन बहुत भयानक होता है। अगर हम प्रोटॉन के लिए बात करें तो सेम इसी फॉर्मूले में हम इसी फॉर्मूले में सब कुछ रखेंगे तो प्रोटॉन के लिए ये घटना आएगी कुछ इस फॉर्म में, याद कर सकते हो 0.286। यही बात ड्यूट्रॉन के लिए बात की जाएगी तो 0.202, यही बात अगर अल्फा पार्टिकल के लिए की जाएगी तो 0.101 ये आएगा। तो अल्फा के लिए 1.101, ड्यूट्रॉन के लिए 0.202 और यहां पे लिए ये, ये आ जाएगी 0.286 हो जाएगी, नीचे रूट भी रहेगा, एंगस्ट्रॉम में यूनिट आएगी। ये सारे फॉर्मूले पे बेस सवाल आए हैं, आप पीवाईक्यू देखोगे तो जितना अभी तक मैंने बताया उससे सारे पीवाईक्यू आपके गर्दा उड़ जाएँगे। अब अगली बात बताते हैं हम आपको, डेविसन जर्मर ने एक्सपेरिमेंट किया। क्यों, क्यों किया एक्सपेरिमेंट? देखो आपको बताया गया लाइट में वेव होता है, लाइट में वेव होता है, वेव में लाइट होता है, लाइट में वेव होता है, ठीक है, लाइट में वेव होता है, पार्टिकल में वेव होता है, पार्टिकल में वेव होता है, इसका वेरिफिकेशन कैसे करोगे? पार्टिकल में वेव होता है, वेरिफिकेशन कैसे करोगे? देखो क्या बताया गया, जो लाइट में वेव में उल्टा बोल रहा था कि मतलब बताया गया कि वेव में या लाइट में पार्टिकल होता है, लाइट में पार्टिकल होता है या वेव में पार्टिकल नेचर होता है, वैसे ही पार्टिकल में वेव नेचर होता है। अब सही बात मैंने बोली इतनी देर बाद, ठीक है ना। तो पार्टिकल में वेव होता है कैसे जस्टिफाई करोगे? तो आपने देखा वेव जब किसी में होता है तो वो डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस शो करते हैं। जो कोई भी वेव होता है वो डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस शो करता है। तो अगर पार्टिकल में भी वेव नेचर होगा तो उसमें भी डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस की प्रॉपर्टी होगी। लाइट में वेव नेचर है, लाइट में वेव नेचर है, लाइट में वेव नेचर है, तो वो डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस शो करता है ना, करता है ना। तो वैसे पार्टिकल में अगर वेव नेचर होगा तो वो भी डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस शो करेगा। इसके लिए डेविसन जर्मर ने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने क्या किया कि एक टारगेट पर एक टारगेट लिया निकल क्रिस्टल का, उस पर उन्होंने एक्सरे को डाला। जब एक्सरे को डाला तो उन्होंने देखा डिफ्रैक्शन आता था। डिफ्रैक्शन के लिए ये फॉर्मूला होता था।
ये फॉर्मूला होता था, ये फॉर्मूला होता था। सेम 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 एक्सपेरिमेंट किया गया जब हमने एक इलेक्ट्रॉन को यहां पर फेंका, सेम पे इलेक्ट्रॉन को जब फेंका तो सेम एक्सपेरिमेंट किया गया और उस केस में, उस केस में जो रिजल्ट आया वो एग्जैक्टली जैसा एक्सरे करने पे आ रहा था, जैसे एक्सरे को बमबार कराने पे आ रहा था, जैसे एक्सरे को एक्सपोज कराने पे आ रहा था, वैसे ही आ रहा था। ठीक है, उसी हिसाब से वेवलेंथ करने पे आ रहा था। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट जो है इस बात की पुष्टि करता है। किस बात की पुष्टि करता है? कि पार्टिकल में वेव नेचर होता है, वेव में पार्टिकल नेचर होता है। डेविसन जर्मर किस लिए पुष्टि करता है? कि पार्टिकल में वेव नेचर, इसकी पुष्टि करता है। ठीक है, तो दुनिया में सिमिलरिटी है, जैसा वेव पार्टिकल होता है वैसा पार्टिकल वेव होता है, ये सब चलता रहता है। ठीक है, ये सब चलता रहता है। तो आपने फटाफट देखा कि कितनी आसानी से, कितनी आसान तरीके से आपने इस पूरे चैप्टर को फटाफट सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले को रिवाइज कर लिया एक छोटे से शॉर्ट नोट के फॉर्म में। एक क्वेश्चन पक्का है, चार नंबर आपके पक्के हैं। अभी अगला चैप्टर लेके आएंगे तो उसमें भी चार नंबर आपके पक्के कराएंगे तीस मिनट के अंदर अंदर। तब तक अपना ध्यान रखो, मस्त रहो, मौज में रहो। लव यू झम से।